नमस्कार, कक्षा छः एक्सरसाइज तीन पॉइंट चार का प्रश्न पाँच आज हम करने जा रहे हैं। निम्न में से कौन सी संख्याएँ सह अभाज्य हैं? तो बच्चों, मेरा पिछला वीडियो सह अभाज्य संख्याओं पर था। आशा करता हूँ आपने वह ज़रूर देखा होगा। हमने पढ़ा, यदि दो या दो से अधिक संख्याओं का सबसे बड़ा सार्व गुणनखंड एक हो तो वे संख्याएँ सह अभाज्य संख्याएँ कहलाती हैं। जैसे 12 और 13 के हमने गुणनखंड लिखे, फिर देखा कि इनका सबसे बड़ा सार्व गुणनखंड सिर्फ एक आया, इस तो 12 और 13 सह अभाज्य हैं। तो आप भी देखेंगे यदि दो संख्याओं का सार्व गुणनखंड सिर्फ एक होगा, इसके अलावा कुछ नहीं होगा, तो ऐसी संख्याएँ सार्व सह अभाज्य संख्याएँ होंगी। तो आइए अब हम अपना प्रश्न करते हैं। इसका ए भाग है, हमें दो संख्याएँ दी गई हैं 18 और 35। तो आइए हम इनका गुणनखंड निकालते हैं। देखिए बच्चों, 18 के गुणनखंड होते हैं, एक के पहाड़े में 18 आता है, एक अठारह अठारह, दो के पहाड़े में दो नौ अठारह, तीन के पहाड़े में तीन छिके अठारह, चार के पहाड़े में नहीं आता, पाँच के पहाड़े में नहीं आता, छः हमने लिख लिया, सात आठ के पहाड़े में नहीं आता, नौ हमने लिख लिया और अठारह भी हमने लिख लिया। इनके अलावा और किसी भी पहाड़े में अठारह नहीं आता है। इसी प्रकार से पैंतीस, तो पैंतीस के गुणनखंड देखते हैं। पैंतीस के गुणनखंड देखिए, एक के पहाड़े में तो हर नंबर जाता ही है, एक गुना पैंतीस पैंतीस, दो के पहाड़े में नहीं आएगा क्योंकि यह विषम संख्या है, तीन के पहाड़े में नहीं जाता, ग्यारह तिया तैंतीस, बारह तिया छत्तीस, पैंतीस नहीं आया तीन के पहाड़े में, चार के पहाड़े में भी पैंतीस नहीं जाएगा, पाँच के पहाड़े में जाता है, पाँच सात पैंतीस। तो इस प्रकार से आपने देखा कि इस प्रकार से आपने देखा कि 35 के ये चार गुणनखंड आए हैं, इनके अलावा 35 का और कोई गुणनखंड नहीं होता। अब हम इनको लिख लेते हैं। देखिए 18 के गुणनखंड यह बराबर है एक दो तीन छः नौ और अठारह। इसी प्रकार से 35 के गुणनखंड, 35 के गुणनखंड देखिए एक पाँच सात पैंतीस। अब आप बच्चों ध्यान से देखना, इनमें हमने सार्व गुणनखंड निकालना है।
एक यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ दो है, यहाँ नहीं है, यहाँ तीन है, यहाँ नहीं है, यहाँ छः है, यहाँ नहीं है, यहाँ नौ है, यहाँ नहीं है, यहाँ अठारह है, यहाँ नहीं है, नीचे पाँच है, ऊपर नहीं है, सात नीचे है, ऊपर नहीं है, नीचे पैंतीस है, ऊपर नहीं है। इसका मतलब और कुछ भी ऐसा नहीं है जो दोनों में कॉमन हो, दोनों में सार्व हो। इसका मतलब सार्व गुणनखंड कितना आ गया? एक। और हमने क्या पढ़ा था? यदि दो संख्याओं का सार्व गुणनखंड एक होगा, एक से बड़ा कोई नंबर नहीं होगा, तो ऐसी संख्याओं को क्या कहा जाता है? सह अभाज्य संख्याएं कहा जाता है। तो हम लिख देंगे इसका मतलब, ये जो निशान है इसका मतलब होता है इसका अर्थ है, या अतः अठारह और पैंतीस सह अभाज्य संख्याएं हैं। ठीक है बच्चों, यही हमें बताना था कि ये सहभाज्य हैं या नहीं है। तो हमने लिख दिया अठारह और पैंतीस सह अभाज्य संख्याएं हैं। तो इसके साथ ही हमारा प्रथम भाग पूरा हो गया है। आशा करता हूँ सह अभाज्य संख्याओं के बारे में आपने अच्छे से सीखा होगा। धन्यवाद।